नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आपका वैदिक नौलेच चैनल में आज हम आपको एक ऐसे पौधे की बारे में बताएंगे जिससे लगाने से आपके घर में कभी धनकी कमी नहीं होगी आज का ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही वैल आइकन को भी दबा दे ताकि आपको हमारे चैनल के नए-ने अपडेट्स मिलते रहें वास्तु शाष्त्र में ना सिर्फ दिशाओ का महत्व है बलकि घर के आसपास मौजूद हर एक चीज़ का भी होता है वास्तु शाष्त्र में कई ऐसे उपाई बताए गए हैं जिसे घर में सकरात्मक उर्जा का संचार बढ़ता रहता है वास्तु में जितना महत्व दिशाओ का होता है उतना ही महत्व घर पर मौजूद पौधो का भी होता है कुछ पौदे ऐसे होते हैं जिसे घर पर लगाने से उर्जा के साथ धन में वृद्धी होती है आमधारना के मुताविक सुक्समृद्धी और धन मृद्धी के लिए वैसे तो मनी प्लांट को लगानी की बात कही जाती है लेकिन काफी कम लोग यह जानते हैं कि इससे भी कालगाल एक पौदा होता है जिसे घर पर लगाने से धन की कमी कभी नहीं होती है यह पौधा होता है क्रासुला का क्रासुला को मनी ट्री भी कहा जाता है फेंग शुई में इसका काफी महत्व है कहते हैं यह पौधा चुमबक की तरफ पैसों को अपने और खीचता है क्रासुला के पौधे को घर में लगाने से सकरात्मक उर्जा आती है वास्तु शाष्टर में माना जाता है कि इस पौधे को रखने से घर में धन वृती होती है यह चोटा सा मकमली पौधा गहरे हरे रंग का होता है इसकी पत्यां चोड़ी होती है और यह फैलावदार होता है इसे लगाने में ज़्यादा महनत नहीं लगती इसका पौधा खरिद के किसी गमले या जमीन में लगा दें फिर यह अपने आप फैलता रहेगा इसे धूप या छाव कहीं भी लगाया जा सकता है इस पौधे के बारे में मान्यता है कि यह सकारात्मक उर्जा और धन को अपने पास खीचता है इसे घर के मुख्य द्वार्प के दाई तरफ लगाने फिर देखिए कैसे आपके घर में धन की वर्शा होने लगे ली यह थी जानकारी क्रासुला प्लांट के बारे में अगर आपको यह वीडियो पसंदाया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें